Tokyo Olympic का आज 8वां दिन है। आज के दिन की शुरुआत भारत के लिए मिलीजुली रही। भारत को तीरंदाजी में जहां जीत मिली तो वहीं शूटिंग में फिर से हार का सामना भी करना पड़ा। तीरंदाज Deepika कुमारी ने प्री क्वार्टर फाइनल का मुकाबला जीतकर अंतिम आठ में जगह बना ली है, तो वहीं निशानेबाज मनु भाकर ने एक बार फिर से निराश किया है। 25 मीटर एयर पिस्टल के फाइनल में वो जगह नहीं बना पाई। ऐसे में मनु भाकर टोक्यो से खाली हाथ लौटेंगी। तो दूसरी तरफ धावक अविनाश साबले फाइनल में जगह बनाने से चूक गए हैं। हालांकि अविनाश ने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना दिया है, लेकिन वो फाइनल में जगह नहीं बना पाए हैं। वो सातवें स्थान पर रहे। तो आपको बता दें कि मिला-जुला यहाँ पर प्रदर्शन देखने को मिल रहा है आज सुबह से। आज 8वां दिन है Tokyo Olympic 2021 का, और क्या कुछ आज पूरे दिन के बाद निकलकर सामने आएगा ये देखने वाली बात रहेगी। तीरंदाजी में Deepika मेडल के करीब दिखाई दे रही हैं और धावक अविनाश रिकॉर्ड बना चुके हैं। तो मनु भाकर का सफर Tokyo Olympic में खत्म हो चुका है। आज 8वां दिन है Tokyo Olympic का। हालांकि भारत का प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है Tokyo Olympic में, लेकिन फिर भी उम्मीदें लगातार बनी हुई हैं कि किस तरीके का प्रदर्शन आगे आने वाले दिनों में भारत करता है और अपनी स्थिति को सुधार पाता है, ये देखने वाली बात रहेगी। और बात की जाए तीरंदाजी के गेम की, तो उसमें Deepika मेडल के करीब दिखाई दे रही हैं।